Hello and welcome back दोस्तों। तो आज हम मूवी रिव्यू करने वाले हैं sanam teri kasam. ये मूवी 2016 में रिलीज़ हुई एक रोमांटिक कॉमेडी फिल्म है जिसे डायरेक्ट किया है राधिका राव और Vinay Sapru ने। इसमें मेन लीड में है Mawra Hocane और Harshvardhan Rane. दोस्तों, वैसे तो बॉलीवुड फेमस है रोमांटिक मूवीज़ बनाने के लिए। यहाँ हर साल सैकड़ों रोमांटिक मूवीज़ बनती हैं और वो फेमस भी हो जाती हैं, पर उनमें से कुछ ऐसी मूवीज़ होती हैं जो असल में डिज़र्विंग होती हैं पर उन्हें वो फेम नहीं मिल पाता। वैसी ही एक मूवी है sanam teri kasam. sanam teri kasam movie Bollywood की one of the most underrated romantic film है। आज हम इस मूवी को रिव्यू करेंगे और इस मूवी की एनालिसिस करेंगे। अगर आपने अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ताकि आपको रेगुलर updates मिलती रहें। कहानी की अगर बात करें तो Mawra Hocane का कैरेक्टर सरू एक साउथ इंडियन फैमिली से बिलोंग करती है जिसमें पिता को ही सब कुछ माना जाता है। पिता की हर बात मानी जाती है, चाहे किसी को उस बात से ऑब्जेक्शन हो या फिर कुछ और हो। एक रूढ़िवादी पुराने टाइप की फैमिली दिखाई गई है जो कि इंडिया में ज़्यादातर देखने को मिलती भी है। अब सरू की लाइफ की प्रॉब्लम ये है कि उसकी छोटी बहन की शादी तय हो चुकी है, वो बड़ी है फिर भी उसकी शादी कहीं पे तय नहीं हो रही क्योंकि उसके लुक्स और उसके पर्सनैलिटी लोगों को पसंद नहीं आते, बहुत ही ओल्ड फैशन और बहनजी टाइप है इसलिए। इसी वजह से सरू बहुत ही लो कॉन्फिडेंट हमेशा फील करती है। और इसी टाइम पे एंट्री होती है हमारी फिल्म में हमारे हीरो Harshvardhan Rane की, जो उसके लिए एक बेस्ट फ्रेंड का रोल अदा करता है, उसको मेकओवर दिलवाता है, उसकी पर्सनैलिटी चेंज करवाता है ताकि उसका रिश्ता जल्दी से जल्दी तय हो जाए। क्योंकि सरू का लाइफ का कोई एम नहीं है, उससे बस अपने घर वालों के लिए सेक्रीफाइसेस करने हैं और वो दोस्त Harshvardhan Rane उसकी पूरी हेल्प करता है ये करने में। धीरे धीरे ही सही पर दोनों एक दूसरे के प्यार में पड़ जाते हैं, पर कोई भी एक दूसरे को एक्सप्रेस नहीं करता ये बात। अब इसके आगे क्या इनका प्यार मुकम्मल होता है, क्या ये एक दूसरे से मिल पाते हैं, साथ रह पाते हैं, इसके लिए आपको मूवी देखनी पड़ेगी। अब हम बात करते हैं इस मूवी के रिव्यू के बारे में। मूवी के रिव्यू में हमारा पहला पॉइंट है एक्टिंग। इस मूवी में इन दोनों मेन लीड ने बहुत ही बेहतरीन एक्टिंग की है। इनके अलावा विजय राज और फादर का रोल जिन्होंने निभाया उन्होंने भी बेहतरीन एक्टिंग की है। सबसे ज़्यादा अच्छी एक्टिंग की है Harshvardhan Rane ने। इस बंदे के पास क्या कमी है? ये अच्छी डायलॉग डिलीवरी करता है, इसके लुक्स अच्छे हैं, इमोशंस को एक्सप्रेस अच्छे से कर सकता है, सब कुछ है इस बंदे के पास। फिर भी ये बंदा भी फ्लॉप हुआ और ये मूवी भी फ्लॉप हुई जिस टाइम I थी।
इसीलिए ये मूवी शायद one of the most underrated film बन चुकी है अभी के टाइम में, और लोगों को ये मूवी ज़रूर देखनी चाहिए इसी रीज़न से कि दोनों ने बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस की है, बहुत ही अच्छी कहानी के ऊपर। रिव्यू का सेकंड पॉइंट है म्यूज़िक। इस मूवी का म्यूज़िक इतना ब्यूटीफुल है, इतना सोल टचिंग है। Himesh Reshammiya ने बहुत ही मास्टरपीस लेवल का म्यूज़िक इस मूवी के लिए बनाया है। अगर आप मूवी के सीन्स के साथ म्यूज़िक को देखेंगे तो एक बार में कनेक्ट हो जाएंगे, एक बार में। तीसरा अच्छा पॉइंट इस मूवी का, इस मूवी के डायलॉग्स और उनकी डायलॉग डिलीवरी। डायलॉग्स बहुत ही बेहतरीन लिखे गए हैं, एकदम ऐसे सटीक लिखे गए हैं कि लव स्टोरी पे सेट बैठते हैं, ना कि आजकल बनने वाली बकवास मूवीज़ में लिखे जाने वाले बकवास डायलॉग्स की तरह। इस मूवी के डायलॉग्स बहुत ही अच्छे हैं, बहुत ही रियलिस्टिक हैं, बहुत ही टचिंग हैं। फोर्थ पॉइंट इस मूवी की राइटिंग। वैसे तो ये शेक्सपियरियन लव स्टोरी है या फिर कह लीजिए लैला मजनू हीर रांझे वाली लव स्टोरी है, पर इसको जो मॉडर्न टच दिया है वो बहुत खूबसूरत है, बहुत रियलिस्टिक है। और जैसे हम सबकी ही लाइफ में कोई एक ऐसा होता है जिसे हम पूरी ज़िंदगी प्यार करना चाहते हैं पर नहीं कर सकते, वही इस मूवी में दिखाया है। आप ये मूवी बिल्कुल देखिए, आपको पक्का ये मूवी एंड तक रुला ही देगी। इसका म्यूज़िक आपको पूरा दिल छू जाएगा, आपको टच कर लेगा, आपके आत्मा को छू लेगा। कहानी बहुत ही अच्छी है। इसको मैं रेटिंग कुछ नहीं दूंगा क्योंकि ये मूवी बहुत ही करीब है मेरे दिल के। तो आप ये मूवी देखिए, आप पक्का एंजॉय करेंगे। साइनिंग ऑफ, Naam KABIR, tata, bye bye.